Hi friend, welcome back my YouTube channel. मैं हूं प्रीति। तो फ्रेंड, आज मैं शिक्षक दिवस पे कुछ ब्लॉग वगैरह नहीं लेकर आई हूं, मैं कुछ पंक्तियां लेकर आई हूं। तो चलिए मैं सुनाती हूं। फ्रेंड, शिक्षक दिवस पर निबंध है। किसी ने ठीक ही कहा है, वो जो स्कूल के दरवाजे खोलता है, जेल के दरवाजे बंद करता है, ऐसे दरवाजे खोलने वाला शिक्षक कहलाता है। किसी ने ठीक ही कहा है, ऐसे जियो जैसे कि तुम्हें कल मर जाना है, ऐसे सीखो कि तुम्हें हमेशा के लिए जीना है, ऐसे पाठ सिखाने वाला शिक्षक कहलाता है। किसी ने ठीक ही कहा है, किसी भी देश के लोगों के शिक्षा पर उस देश का भाग्य निर्भर करता है। किसी देश के भाग्य का निर्माता शिक्षक कहलाता है। सर्वप्रथम दोनों हाथों से सलाम और दिल से प्रणाम उस महान शिक्षक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के लिए, जिनके जन्मदिन पाँच सितंबर को हम शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। आप हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति थे। राजनीति में आने से पहले आपने अपने जीवन के 40 साल अध्यापन को दिए थे। आज हम सभी के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि डॉक्टर राधाकृष्णन के जन्मदिन को ही शिक्षक दिवस के रूप में क्यों मनाते हैं। चलिए जानते हैं फ्रेंड। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डॉक्टर सर्वपल्ली एक विख्यात दार्शनिक, महान शिक्षाविद तथा शिक्षक थे। एक बार उनके कुछ शिष्यों और दोस्तों ने उनका जन्मदिन मनाने का निश्चय किया। इस बारे में वे उनसे अनुमति लेने गए तो उन्होंने कहा कि मेरा जन्मदिन अलग से मनाए जाने की बजाय अगर शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाएगा तो मुझे गर्व महसूस होगा। इसी के बाद से पूरे देश में पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। देश में पहली बार पाँच सितंबर उन्नीस सौ बासठ को शिक्षक दिवस मनाया गया था। शिक्षा और सीखने के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि कोई भी इसे आपसे छीन नहीं सकता। धन दौलत तो चोरी हो जाता है, लेकिन आपकी शिक्षा नहीं। इस बात का भी पूरा पूरा श्रेय एक शिक्षक को ही जाता है। नन्हे मुन्ने बच्चों पर तो शिक्षक का प्रभाव कुछ अधिक ही होता है। शिक्षक ने जो भी कहा वो उसे पत्थर की लकीर मानते हैं। मान लीजिए शिक्षक ने एक बार गलती से भी कह दिया कि टू प्लस टू फाइव होते हैं, तो माता पिता तथा अन्य जितना मर्जी कहे कि टू प्लस टू फोर होते हैं, नन्हे मुन्ने बच्चे नहीं मानेंगे। इस बात से आभास होता है कि शिक्षक की बातों का हमारे जीवन में कितना असर होता है।
तो शिक्षक दिवस पे फ्रेंड मैं चार पंक्तियाँ सुनाना चाहती हूँ। भगवान ने दी ज़िंदगी, माता पिता ने दिया प्यार, जीवन के हर पहलू को शिक्षित करने में अपने शिक्षक की हूँ मैं शुक्रगुजार। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन गुणों की खान थे, लेकिन उनके एक गुण से शायद आप अनजान होंगे, वो है उनकी हाजिर जवाबी। आइए इस शुभ अवसर पर उनका एक किस्सा आपसे साझा करती हूँ। एक बार राधा कृष्णन जी भारतीय दर्शन पर व्याख्यान देने के लिए इंग्लैंड गए। वहाँ बड़ी संख्या में लोग उनका भाषण सुनने आए थे। तभी एक अंग्रेज ने उनसे पूछा कि क्या हिंदू नाम का कोई समाज है, कोई संस्कृति है? तुम कितने बिखरे हुए हो, तुम्हारा एक सा रंग नहीं है, कोई गोरा तो कोई काला, कोई धोती पहनता है तो कोई लुंगी, कोई कुर्ता तो कोई कमीज। देखो हम सभी अंग्रेज एक जैसे हैं, एक ही रंग और एक जैसा पहनावा। राधा कृष्णन ने उस अंग्रेज को जवाब दिया था, घोड़े अलग अलग रूप रंग के होते हैं, पर सारे गधे एक जैसे होते हैं। शिक्षक दिवस के इस शुभ अवसर पर आइए हम सभी विद्यार्थी और शिक्षक एक साथ मिलकर शपथ लें कि हम गुरु शिष्य की इस महान परंपरा को बेहतर ढंग से समझें और एक अच्छे समाज के निर्माण में मिलकर अपना सहयोग दें। शिक्षा को बाजार बनने से रोकें। सरकार के साथ साथ हम सभी को मिलकर शिक्षा के क्षेत्र में नए भारत के निर्माण में अपने सहयोग दें। धन्यवाद। जय हिंद। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और thanks for watching my video. Take care, bye bye. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर।